नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका अपने ही यूट्यूब चैनल BEERU ACADEMY पर। डियर, बात करेंगे कल राजस्थान में शिक्षक भर्ती REET level 1 का परिणाम जारी किया गया है। आखिरकार इसकी कितनी कट ऑफ रही, कितने अभ्यर्थी इसमें पास हुए हैं, इसके बाद बात करेंगे यहीं से जो चर्चित मुद्दा उठा है बीएड पात्रता विवाद का। जैसा कि आप जानते हैं कि इसी परीक्षा से कहीं ना कहीं प्राथमिक शिक्षक भर्ती से बीएड को बाहर का रास्ता दिखाया गया था जोधपुर हाईकोर्ट के द्वारा, जिसका आर्डर माननीय सुप्रीम कोर्ट में काफी समय से लंबित है और उस आर्डर पर पूरी तरीके से चर्चा करेंगे कि इसका आर्डर कब तक आएगा, क्योंकि माननीय सुप्रीम कोर्ट में काफी लंबा समय व्यतीत हो गया और अभी तक इसका फिलहाल फाइनल डिसीजन पेंडिंग है। जितने लोग चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं, वीडियो पर आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। डियर, आपकी स्क्रीन पर डियर आप देख सकते हैं, यहाँ पर जयपुर से आज ही की डेट का यह न्यूज अपडेट लगी हुई है। अध्यापक भर्ती लेवल 1 का रिजल्ट जारी हुआ है, इकतालीस हजार अभ्यर्थी इसमें पास किए गए हैं। लेवल 2 का जो परिणाम है वो 15 जून तक जारी करेगा आयोग। पर लेवल 1 में जो अभ्यर्थी हैं लगभग इकतालीस हजार अभ्यर्थी इसमें पास हुए हैं और इस परीक्षा को राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड की तरफ से करवाया गया था और इसमें जो रीट की पात्रता होती है डियर, उसी को चैलेंज कर दिया गया था और उसमें बीएड के अभ्यर्थियों को इनवैलिड कर दिया गया था राजस्थान की जोधपुर हाई कोर्ट के द्वारा। वहीं से उपजा था मामला और एलिजिबिलिटी का, और पूरे देश तक ये पहुंचा, प्रत्येक प्रदेश की हाई कोर्ट से होता हुआ माननीय सुप्रीम कोर्ट में पहुंचा। काफ़ी लंबी सुनवाई इसकी चली। फिलहाल वहीं की जो भर्ती प्रक्रिया है वो पूरी तरीके से समाप्त होने जा रही है और नियुक्ति पत्र कहीं ना कहीं बीएसटीसी छात्रों को मिलने जा रहा है। लेकिन फिलहाल अभी तक बीएड पात्रता विवाद का जो फाइनल डिसीजन है वो नहीं आ पाया। इसी की तर्ज पर मध्य प्रदेश में भी शिक्षक भर्ती में पूरी तरीके से बीएड के अभ्यर्थियों को वहां पर नियुक्ति पत्र दिया गया है। कुछ राज्य ऐसे हैं जहां बीएड नहीं लिया जा रहा है और कुछ राज्य ऐसे हैं जहां पर बीएड को भी एंट्री है, क्योंकि एनसीटी की जो गाइडलाइन है 28 जून 2018 की, उसमें 6 माह के ब्रिज कोर्स के साथ बीएड पूरी तरीके से प्राथमिक में पात्र है, जबकि राजस्थान की जो जोधपुर हाई कोर्ट है वहां पर उसने बीएसटीसी को ही अलाउ किया था लेवल 1 में। इसी को देखते हुए दोहरे काट फांस आप देख सकते हैं कि दो राज्य हैं और दोनों राज्यों में जो चयन प्रक्रिया का आधार है वो अलग-अलग है। एक राज्य में बीएड को नहीं लिया गया और दूसरे राज्य में बीएड को नियुक्ति पत्र दे दिया गया। इसी जद्दोजहद को आखिरकार ये कब समाप्त होगा, जब माननीय सुप्रीम कोर्ट का फाइनल डिसीजन आएगा। इस संदर्भ में आप देख सकते हैं देवेश शर्मा जी के द्वारा ये ट्वीट करके बताया गया है। एक अभ्यर्थी है, उन्होंने पूछा था उनसे कि ऑर्डर रिजर्व क्या आजीवन के लिए कर दिया गया है, समझ नहीं आता, जजमेंट तो देना चाहिए था, चाहे कुछ भी होता, रोज रोज की टेंशन तो नहीं रहती। इस पर देवेश शर्मा जी के द्वारा ये ट्वीट करके बताया जा रहा है कि सुप्रीम कोर्ट देश की सर्वोच्च अदालत है।
पूरे देश से यहाँ पर केसेस आते हैं, छः महीने के अंदर एवरेज फैसले आ जाते हैं। सुप्रीम कोर्ट में कोई समय सीमा नहीं होती फैसले देने की। इस पर कुछ साथियों के ऐसे भी कमेंट आ रहे हैं कि सर अब तो इस समय समर वैकेशन चल रही है और ग्रीष्मकालीन अवकाश की वजह से माननीय सुप्रीम कोर्ट क्लोज्ड है। देखिए डियर, उसकी जो एक बेंच है वो लगातार चल रही है माननीय सुप्रीम कोर्ट की। फिलहाल जो ऑर्डर्स होते हैं ये छुट्टियों में भी डिलीवर्ड हो जाते हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि जस्टिस अनिरुद्ध बोस और जस्टिस सुधांशु धूलिया जी के बेंच पर इस एलिजिबिलिटी को सुना गया था। काफ़ी लंबा विवाद था इस मैटर पर। एनसीटी पूरी तरीके से खड़ी थी बीएड के साथ, केंद्र सरकार एमएचआरडी सब बीएड के साथ खड़ा था, लेकिन बीएसटीसी के साथ महज कहीं ना कहीं जोधपुर हाईकोर्ट का जो दिया गया डिसीजन है उसी के आधार पर यह केस कहीं ना कहीं तर्कसंगत लगा और पूरी तरीके से इस मामले में लगातार पैरवी हुई और आर्डर रिजर्व हुए काफ़ी समय बीत गया। 12 जनवरी 2023 से इसका ऑर्डर फिलहाल रिजर्व है। देखने वाली बात यह होगी कि माननीय सुप्रीम कोर्ट इसको कब तक रिलीज करती हैं, लेकिन इसका ऑर्डर आना काफ़ी जल्दी आना काफ़ी महत्वपूर्ण है, क्योंकि आप देख रहे हैं कि आगे आने वाले बिहार राज्य में एक बड़ी शिक्षक भर्ती होने जा रही है जिसकी परीक्षाएं अगस्त माह में प्रस्तावित है और उसके जो फॉर्म है ऑनलाइन वो कभी भी नोटिफिकेशन उसका जारी कर सकता है। तो अगर उसके पहले फाइनल ऑर्डर आ जाता है तो निश्चित तौर पर जो वो चयन प्रक्रिया होने जा रही है वो आगे निकट भविष्य में विवादित नहीं होगी, क्योंकि फैसला अगर बीएड के पक्ष में आता है सपोज that, तो जितने भी राज्य हैं वो तो ठीक हैं, केवल राजस्थान को छोड़ करके, क्योंकि अगर बीएड के पक्ष फैसला आएगा तो राजस्थान की जो रीट की भर्ती हुई है निश्चित तौर पर ये विवाद के घेरे में जाएगी। और अगर बीएड के अगेंस्ट फैसला आता है तो राजस्थान को छोड़कर अन्य राज्य विवाद में चले जाएंगे। जैसे मध्य प्रदेश में शिक्षक भर्ती हुई है, वहाँ पर बीएड पूरी तरीके से पात्र किया गया है, वहाँ पर जो बीएड पात्र है वो कहीं ना कहीं माननीय सुप्रीम कोर्ट के फाइनल ऑर्डर के कहीं ना कहीं अनुरूप रखा गया है। तो निश्चित तौर पर आपको कुछ राज्यों में जो शिक्षक भर्तियां हुई हैं उनमें बड़ा उलटफेर देखने को मिलेगा, चाहे बीएड के पक्ष में फैसला आए या बीएड के विपक्ष में फैसला आए। कुछ राज्यों में जो चयन प्रक्रियाएं हैं, क्योंकि कुछ टकराव है, कुछ राज्य बीएड को लिए हुए हैं, कुछ राज्य बाहर किए हुए हैं, तो किसी न किसी एक पक्ष में माननीय सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर आना ही है। निश्चित तौर पर इसमें कुछ बड़े उलटफेर देखने को मिलेंगे, लेकिन कहीं ना कहीं देखने वाली बात यह होगी कि माननीय सुप्रीम कोर्ट के द्वारा जो फाइनल ऑर्डर है वो कब तक डिलीवर्ड किया जाता है, क्योंकि इसी पर सबकी निगाहें टिकी हुई हैं। पूरे पर आपकी क्या राय है कमेंट बॉक्स में छाप दीजिएगा। आपकी राय में कौन सा पक्ष किस आधार पर जीत सकता है, कमेंट बॉक्स में अपनी जानकारी को साझा कर सकते हैं। फिर मिलेंगे एक और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, लव you guys, Vande Mataram.